सद्गुरू, अगर स्रिष्टी पर्फेक्ट है और स्रिष्टा ने हम पर इतना अच्छा काम किया है, जैसे आप कहते हैं, फिर दुनिया में इतना कश्ट क्यों है? हमें यहां रहने के लिए किसी की करोना पर निर्भर क्यों रहना पड़ता है? तो अगर स्रिष्टा ने हम पर बढ़िया काम किया है, क्यों हैं, क्यों फिर दुनिया में इतनी ज्यादा पीड़ा है? हमें यहां रहने के लिए दूसरे लोगों की करोना पर निर्भर क्यों रहना पड़ता है? यह ऐसा है, एक बार ऐसा हुआ, एक छोटा लड़का दस डॉलर का नोट लेकर घर आया, ओहायो में, एक छोटा सा लड़का दस डॉलर के नोट के साथ घर आया, उसकी माँ ने पूछा, वो बोला, यह मुझे मिला, उसकी माँ ने पूछा, ल्यूक, क्या यह वाकई तुम्हें मिला? तुम्हें पक्का यकीन है? वो बोला, बिलकुल मा, मैंने उस आदमी को वो खोशते हुए भी पाया, इतना कर्ष्ट क्यों है, अगर यह एक परफेक्ट काम है, यह इतना परफेक्ट काम है, कि यह आपको उस तरह होने का अफसर देता है, जिस तरह आप होना चाहते हैं, अगर स्रिष्टी ने आपको ज़रूरी अफसर नहीं दिया होता, कि आप वो हो सकें, जो होना चाहते हैं, फिर कोई संभावनाय नहीं होती, है न? फिर मुक्ती जैसी कोई चीज नहीं होती, तो क्यों बंधन पैदा करें और फिर मुक्ती? आप मुक्त क्यों नहीं हो सकते? फिर कोई स्रिष्टी नहीं होगी, एक स्रिष्टी मौजूद है, इसी लिए उसके परे जाने की संभावना है, यह जानवरों में और जीवन के दूसरे रूपों, जिने आप अपने आस पास देखते हैं हर तरह के, उनमें ज्यादा संभावना नहीं है, संभावना सिर्फ गुजर बसर करने, बच्चे पैदा करने, जीवन जीने और एक दिन मर जाने की है, क्योंकि कोई खास संभावना नहीं है, इसलिए ज्यादा दुख भी नहीं है, आप धर्थी के दूसरे प्राणियों को इंसानों की तरह कष्ट सहते नहीं देखते, उनका कष्ट पूरी तरह शारीरिक होता है, अगर उन्हें शारीरिक नुकसान होता है, तो उन्हें दर्द होता है, दर्द में भी वो उस तरह का कश्ट नहीं जानते जो एक इनसान जानता है इनसान इस कश्ट को जानता है इसलिए नहीं क्योंकि स्रिष्टी ने आपको ये कश्ट दिया है स्रिष्टी ने सिर्फ आपको ये आजादी दी कि आप खुद से जो चाहें, वो बन सकते हैं आप खुद से कष्ट बना रहे हैं या दुनिया की एक बड़ी आबादी ने खुद से कष्ट पैदा करने का फैसला किया है ये उनकी पसंद है भौतिक हकीकत कई बार आराम दे होती है, कई बार आराम दे नहीं होती ऐसा है, हमें अपने लिए ज़रूरी आराम पैदा करने के लिए ज़रूरी बुद्धिमत्ता दी गई है ये वास्तव में कोई समस्या नहीं है अगर हमें एक दूसरे से कोई समस्या न हो तो दुनिया की सारी आबादी के लिए आराम पैदा करना कोई समस्या नहीं है ये वास्तव में बिलकुल भी बड़ी समस्या नहीं है सिर्फ इसलिए कि हमारी आंतरिक समस्या है सिर्फ इसलिए कि ये आजादी जिसे एक वर्दान होना चाहिए था मानपता के लिए अभिशाब बन गया है अभी इनसान जिससे दुखी है वो उनका बंधन नहीं है वो अपनी आजादी से दुखी है अगर आप अपने बंधन से दुखी है तो ठीक है लेकिन अगर आप अपनी आजादी से दुखी हैं, तो ये दुखद है अभी इनसान दुर्भाग्य से अपनी आजादी से दुखी है इस पल आप अपने अंदर कुछ भी पैदा कर सकते हैं आप अपने अंदर खुशी पैदा कर सकते हैं, आप अपने अंदर दुख पैदा कर सकते हैं. क्या करें अगर 50 फी सदी लोग या 90 फी सदी लोग खुद से दुख पैदा करना चुनते हैं? ये सृष्टी की गलती नहीं है. उसने बस आपको आजादी दी ताकि आप परे जा स सकते हैं आपके अंदर जीवित रहने की प्रवृत्ति है लेकिन फिर भी आपके पास इन प्रवृत्तियों से परे जानी की संभावना है अगर आप परे जाने का चुनाव नहीं करते हैं इसका मतलब है अब भी ज्यादा कर्ष्ट ने आपको नहीं चुआ है क्योंकि दुनिय अधिकांश लोग जीवन से कुछले जाते हैं तभी वो परे जाते हैं तभी वो परे जाने के बारे में सोचते हैं वरना नहीं मैं नहीं जानता कि आप इसके बारे में जानते हैं या नहीं ल्यूक आप जल्दी आ गए लेकिन भारत में अगर अगर आप किसी से कहें कि मैं एक आश्रम में रहता हूँ तो वो आपसे पूछेंगे क्यों क्या गड़बड हुई आपके जीवन में क्या हुआ तो वो मानते हैं कि कुछ वाकई गड़बड होता है तब ही आप आश्रम जाएंगे क्योंकि अधिकान्ष लोकों की बुद्धिमत्ता ऐसी होती है क्योंकि वो अपना दिमाग कोल्ड स्टोरेज में रखते है उन्हें लगता है कि वो भविश्य में उसका इस्तिमाल करने वाले है परे कि कोई भी चीज तभी खोचते हैं जब उनके जीवन में वाकई कुछ गड़बढ होती है तब तक चाहे कुछ वाकई गड़बढ हो जाएं वो सिर्फ अगली बार बहतर जीवन की प्रार्थना करेंगे अब आपको किसी की करुणा या समझदारी पर निर्भर होने की ज़रूरत नहीं है पूरी दुनिया आपकी करुणा और आपकी समझदारी की छत्र चाया में रह सकती है मैं देखना चाहूंगा कि आप इस तरह खड़े हों कि दुनिया आपकी करुणा और समझदारी की चाया में जिये आप दूसरों की करुणा और समझदारी पर नहीं जिये अगर आपकी कोई गरिमा है, तो आपको ऐसे ही जीना चाहिए, है ना? है की नहीं?